प्यारे दोस्तों सादर अभिनंदन मैं हूँ महेश कुमार वैद और आप देख रहे हैं एंजेपी इंडिया दोस्तों विधानसवा चुनाव भले ही करनाटक में हुए हैं मगर चुनाव परिणाम का असर केंदर के अलावा हरियाना की राजनीती पर भी पढ़ने जा रहा है करनाटक में हुई कांग्रेस की जीत में निश्चित रूप से पारिटी की राष्टी अध्यक्स मल्लीकार जुन खडगे पूर्व अध्यक्स राहुल गांधी वैसोनिया गांधी तथा प्रियंका गांधी सहीत करनाटक के स्थानीय नेत्रत्यु की सूजबुज और मेहनत क का हाथ है, मगर करनाटक के परभारी और हरियाना के वरिष्ट नेता रणदीफ सिंघ सुर्जेवाला इस चुनाओ में एक बड़े रणदीतिकार बनकर उबरे हैं, सुर्जेवाला के पास ही बतोर परभारी इस चुनाओ की बागडोर थी, कांग्रेस के पास रहकर भी में सामने आए हैं यह कैना गलत नहीं होगा कि करनाटक की जीत से रंदीप सिंग सुर्जेवाला का कांग्रेश की राजनिती में कांग्रेश में जहां कद बड़ा है वहीं योगेंद्रियादों का राजनिती में रुत्बा बड़ा है हर्याना से जुड़े इन दोनों की राजनिती पर भी असर डालता नजर आये तो कोई आश्च्रिय नहीं होगा। सुर्जेवाला की सुर्जेवाला की गिंती हरियाना कांग्रेस के निर्गुट नेताओं में होती रही थी मगर अब उन्हें भी भूपेंदर सिंग उड़ा के विरोधियों में गिना जाता है। यह भी कहा जा रहा है कि वह दिल्ली दरवार में दीपेंदर हुड़ा पर भी भारी पड़ सकते हैं। करनाटक का चुनाव परिणाम दोनों की उम्मीदों को पूरा कर सकता है। भाजपा ने इस चुनाव में बजरंग दल को सीधे बजरंग बली से जोड़ कर पासा पलटने का अंतिम समय तक पूरा प्रियास किया। मगर करनाटक के भाजपा नेताओं का वरष्टचार उजागर करना और कांग्रेस का स्थानिय मुद्धों पर डटे रहना भाजपा पर भारी पड़ गया। पंजादल बजरंग बली पर बहस में उलजने की बजाए अगर अपनी रणिनिती पर टिका रहा तो इसका थोड़ा सा स्रे निश्चित रूप से सुर्जेवाला और योगेंदर यादों को भी जाएगा। धन्यवाद आपसे एक वी नमर अपील कृप्या मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें।